Raipur दक्षिण विधानसभा उपचुनाव कल यानी कि 13 नवंबर को होने वाले हैं और प्रचार प्रसार पूरे तरीके से थम चुका है। इसी कड़ी में कांग्रेस ने कल पूरी ताकत अपनी झोंक दी थी और उसके बाद अब आकाश शर्मा का भी बयान सामने आया है, जिसमें उन्हें वायरल हो रहे वीडियो को लेकर कहा कि वीडियो को गलत तरीके से पेश किया जा रहा है। भाटा गांव की चरागाह जमीन को लेकर उन्होंने वीडियो में कहा था कि अगर मामला नहीं सुलझता है तो पूरे Raipur में आग लगा देंगे, लेकिन उस वीडियो को पूर्णतारू गलत तरीके से पेश किया जा रहा है। साथ ही उन्होंने कहा कि दक्षिण विधानसभा में कांग्रेस की जीत होने वाली है, वह कोई चाणक्य नहीं है, लेकिन जीत कांग्रेस की होगी।
हम लोगों ने दस दिनों में जनता के बीच जाने का काम किया है, जनता के मुद्दों के बीच हम जनता के साथ खड़े रहे हैं और मैं प्रयास किया है कि Raipur दक्षिण हर जनता में मैं पहुँचूँ और उनकी मूलभूत सुविधाओं पे अपनी बात को रखूँ, उनकी जन समस्या को जानूँ। मुझे पूरा भरोसा है कि तेरह तारीख को जब जनता मतदान करने जाएगी कल, तो अपने सक्रिय युवा चेहरे को याद रखेगी, ना कि इस निष्क्रिय सुनील सोनी को। ये सब फर्जी मामले, भाटागांव जमीन घोटाला का मामला है। इसमें भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने ज़मीन कब्जा किया है, भारतीय जनता पार्टी के लोग ने बृजमोहन अग्रवाल की संरक्षण में ज़मीन कब्जा हुआ है और उसी मुद्दे को लेकर हम गांव के बीच थे। और मैं अभी ये बात को बोल रहा हूँ कि जैसे मैं यहाँ से चुनाव जीत के आता हूँ, भाटागांव ज़मीन का मुद्दा मैं दबने नहीं दूंगा। इस मुद्दे पर सड़क पे पूरा इतना आंदोलन होगा, इतना होगा, सदन पे भी आंदोलन होगा इस मुद्दे पे, इस मुद्दे पे सड़क पे भी आंदोलन होगा। दक्षिण विधानसभा की मूलभूत सुविधाओं पर ध्यान देंगे, लोगों से परिचर्चा करके उनसे बात करेंगे और जो उनके अनुभूत विकास का मॉडल है वो तय करेंगे। हम जीत रहे हैं, हमको चाणक्य पंडित तो है नहीं लेकिन हम चुनाव जीत रहे हैं।
Raipur से राघवेंद्र पांडे की रिपोर्ट।